नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Examophobia में। जैसा कि हम लोग बिहार पीसीएस के मॉडल टेस्ट पेपर सॉल्व कर रहे थे, तो इसी में हम लोग आगे आज Perfection IAS संस्थान का मॉडल टेस्ट संख्या पाँच सॉल्व करते हैं और देखते हैं क्या है इसमें। पहला क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश की समुद्री तट रेखा सबसे लंबी है? ऑप्शन सुनिए, गुजरात, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और अंडमान निकोबार द्वीप समूह की। तो मित्रों यहाँ पर यदि हम बात करें तो सबसे <coughs> लंबी जो तटरेखा है वो है हमारे यूनियन टेरिटरी की अंडमान निकोबार द्वीप समूह की। यदि इसके डाटा के बारे में बात करें तो इसकी तटरेखा की लंबाई है 1962, कितना है? 1962 किलोमीटर। जबकि यहीं पर यदि हम राज्यों में बात करें तो सबसे ज़्यादा होगी गुजरात की, जिसकी लंबाई है 1214.7 किलोमीटर। तो हमारा आंसर क्या होगा? डी है इसका हमारा राइट आंसर, क्योंकि यहाँ पे आप देखते हैं स्टेट और केंद्र शासित दोनों का पूछा था। भारत के उत्तर पूर्वी राज्यों में बांग्लादेश को स्पर्श नहीं करने वाले राज्य इस प्रकार हैं, बताने हैं अरुणाचल, मणिपुर, नागालैंड और सिक्किम। तो यहाँ पर बांग्लादेश से स्पर्श न करने वाले राज्यों में जाएंगे तो अरुणाचल प्रदेश भी नहीं करता है, मणिपुर भी नहीं करता है, नागालैंड भी नहीं करता है और सिक्किम भी नहीं करता है, यानी चारों राज्य नहीं करते हैं। ऑप्शन क्या होगा सही? डी हमारा सही ऑप्शन होगा। आर्कियन समूह की चट्टानों से संबंधित कथनों पर ध्यान दें। देखिए भैया ध्यान, यह चट्टान पृथ्वी की प्राचीनतम व मूलभूत चट्टानें हैं और इनका निर्माण लावा के ठंडे होने से है। भारतीय प्रायद्वीप का दो तिहाई भाग आर्कियन चट्टानों से बना है। सही कूट का चयन करें। तो यहाँ पर यदि हम सही कूट के चयन के बारे में बात करें तो मित्रों भारत का यह चट्टान पृथ्वी के प्राचीनतम मूलभूत चट्टानों से बना है, ये बात बिल्कुल सही है। दो तिहाई भाग आर्कियन चट्टानों से बना है, ये भी बात बिल्कुल सही है। तो सही कथन हमारे दोनों हैं, यानी ऑप्शन सी हमारा सही आंसर होगा। कुमायूं हिमालय का विस्तार बताइए। सतलज व काली नदी के बीच, सतलज व सिंधु नदी के बीच, काली व तिस्ता नदी के बीच या तिस्ता और ब्रह्मपुत्र नदी के बीच। तो कुमायूं हिमालय के बारे में यदि हम बात करें तो वो है सतलज और काली नदी के बीच के हिमालय को कुमायूं हिमालय, पहाड़ी हिमालय, गढ़वाल हिमालय कहा जाता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से असत्य जोड़े का चयन करना है। देवसा हिमाचल प्रदेश में है, खुर्दगला अरुणाचल प्रदेश में है, पंगला उत्तराखंड में है, आदिल आपका लद्दाख में है। तो यहाँ पर यदि हम बात करें कौन सा दर्रा कहाँ पर है, कौन सा सही सुमेलित नहीं है, तो मित्रों आपका अगर हम बात करें खुर खारदुगला दर्रा आपका लद्दाख में है। कहाँ पर है? लद्दाख में है। तो कौन सा सही सुमेलित नहीं है? यही हमारा सही सुमेलित नहीं है, गलत है और भी यही हमारा आंसर होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पर। क्या बता रहा है सिक्स, जरा उसे समझिए। कुछ चोटी दी गई हैं और स्थान दिए गए हैं और आपको यहाँ पर क्या करना है, मैचिंग करनी है। तो ज़रा देखते हैं। सैडल चोटी यदि हम बात करें तो उत्तरी अंडमान में है। माउंट डियोवेली की बात करें मध्य अंडमान में है। माउंट क्यूबा की बात करें दक्षिण अंडमान में है। माउंट थोरोलर की बात करें ग्रेट निकोबार में है। यानी वन टू थ्री फोर, यानी यही हमारी मैचिंग होगी। तो ऑप्शन ए हमारा सही उत्तर होगा। नेक्स्ट, अंतःस्थलीय अपवाह नदियों का उदाहरण है लूनी नदी, साबरमती नदी। तो ऐसी नदी जो ज़मीन के अंदर से बहती है, ऐसी कौन सी नदी है यदि हम बात करें तो ऐसी नदी जो ज़मीन के अंदर यानी कच्छ के रन में जाके गायब हो जाती है वो है आपकी लूनी नदी, यानी ऑप्शन आपका ए सही होगा। नेक्स्ट, ब्रह्मपुत्र नदी से संबंधित कथन पर विचार कीजिए। तिब्बत में ब्रह्मपुत्र नदी को सांगपो के नाम से जाना जाता है, यह इस चीज़ का अर्थ है शोधक, ये बात बिल्कुल सही है। तिब्बत में सांगपो, रांगो सांगपो इसके दाहिने तट पर एक प्रमुख सहायक नदी है, यह भी बात क्या है मित्रों, बिल्कुल सही है। तीसरी, सुबनसिरी इसकी प्रमुख सहायक नदी है, ये भी बात बिल्कुल सही है। सुबनसिरी नदी का उद्गम तिब्बत से होता है, ये भी बात सही है। यानी चारों बातें सही हैं जो हमें डी ऑप्शन में दिख रही हैं। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पर। भारतीय वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार सर्वाधिक वन प्रतिशतता वाले चार राज्य केंद्र शासित प्रदेश कौन से हैं? लक्षद्वीप, मिजोरम, अंडमान, अरुणाचल प्रदेश। लक्षद्वीप, मिजोरम, मेघालय, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, मणिपुर, लक्षद्वीप, मध्य प्रदेश, अरुणाचल, छत्तीसगढ़, उड़ीसा। तो सर्वाधिक प्रतिशतता के बारे में अगर हम बात करेंगे तो सबसे ज़्यादा हैं आपके लक्षद्वीप, मिजोरम, अंडमान निकोबार और अरुणाचल प्रदेश। काली मिट्टी से संबंधित असत्य कथन का चयन करना है, बताना है काली मिट्टी का कौन सा कथन असत्य है। ये इसे रेगुर मृदा कहते हैं, ये बात बिल्कुल सही है। यह मिट्टी कपास के लिए उपयुक्त होती है, बिल्कुल सही है। रासायनिक दृष्टि से काली मिट्टी में चूना, लोह, मैग्नीशियम काफ़ी मात्रा में होते हैं, ये भी बात सही। यह मिट्टी उड़ीसा और छत्तीसगढ़ में पाई जाती है, ये बात बिल्कुल गलत है। ये मिट्टी अगर हम बात करें तो ये मिट्टी आपकी मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात, इन तीन राज्यों में विशेषकर पाई जाती है, यानी डी ऑप्शन हमारा गलत होगा, यही सही होगा। पूरे देश में जल संभर विकास का प्रतिमान स्थापित करने वाला स्थान रालेगण सिद्धि किस प्रदेश में स्थित है? तो यदि हम रालेगण सिद्धि के बारे में बात करें तो ये मित्रों कहाँ पर है? ये महाराष्ट्र में है रालेगढ़। अभी चर्चा में भी रहा था रालेगण सिद्धि। चावल के संबंध में असत्य कथन का चयन करें। पश्चिम बंगाल में चावल की तीन फसलों की कृषि की जाती है, जिसे ओस, अमन और बोरा कहा जाता है। शेष भारत में चावल रबी फसल के रूप में उगाया जाता है। चावल उत्पादन में चीन के बाद भारत का दूसरा स्थान है। चावल की तीन हज़ार से भी अधिक किस्में हैं जो विभिन्न कृषि जलवायु प्रदेशों में उगाई जाती हैं। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो चावल रबी फसल के रूप में उगाया जाता है, नहीं, ये बात गलत है, ऑप्शन बी हमारा सही होगा। नेक्स्ट, योजना आयोग ने किन आधारों पर देश में पंद्रह कृषि जलवायु विभाजित किया है? मृदा का प्रकार, वर्षा, तापमान, जल संसाधन, उर्वरक और सिंचाई। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो योजना आयोग ने जो पंद्रह कृषि प्रदेशों में भारत को विभाजित किया, ये सारी बातें क्या हैं? बिल्कुल सही हैं, यानी ऑप्शन डी हमारा सही होगा। नेक्स्ट, बीसवीं पशुधन संगणना के आंकड़ों के अनुसार राज्यों की हिस्सेदारी का सही क्रम क्या है? पशुधन जनगणना के आधार पर यदि हम बात करें तो सबसे ज़्यादा पशु उत्तर प्रदेश में हैं, उसके बाद राजस्थान में, मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल, यही हमारा क्रम सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर और देखते हैं क्या है। राणा प्रताप परियोजना और सुमेलित करना है मित्रों, तो जरा देखते हैं भैया कैसे क्या सुमेलित होगा। तो जरा यहाँ पर देखते हैं <clears throat> और मिलाते हैं कौन कैसा मिलेगा। राणा प्रताप सागर परियोजना राजस्थान में है, चंबल नदी पर बनाई गई है। माता टीला बांध परियोजना बेतवा में है, झांसी के पास। तुलबुल परियोजना के बारे में बात करें तो झेलम में है और ये गंगा में है। तो चार तीन एक और दो, चार तीन एक दो, तो ये चार तीन एक दो ऑप्शन डी में हमारा सही उत्तर होगा। निम्नलिखित में से किसे किन्हें पृथ्वी के आंतरिक संरचना एवं संगठन के अध्ययन के लिए उपयोग में किया जाता है? गुरुत्वाकर्षण, भूकंपीय गतिविधि, चुंबकीय क्षेत्र। केवल एक, केवल एक और दो, केवल दो और तीन, केवल एक दो तीन। तो यहाँ पे भूकंपीय क्षेत्र के बारे में बात करें तो ये चारों तीनों देखे जाते हैं, यानी इस डी ऑप्शन सही होगा। भारत में टर्सियर कोयला क्षेत्र नहीं पाया जाता है, असम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, गोवा। तो टर्सियर कोयले के बारे में बात करें तो ये हमारे कहाँ पे नहीं पाया जाता है? गोवा में नहीं पाया जाता है। कहाँ पे? गोवा में नहीं पाया जाता है। टर्सियर कोयला जो है वो मित्रों असम, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय और नागालैंड में पाया जाता है। इसके अतिरिक्त जम्मू कश्मीर में और है। कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर में।
नेक्स्ट 18 पर देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत के प्रमुख बाघ अभ्यारण्यों में से एक और, और यह दो राज्यों का फैला हुआ है। इसका नाम इसकी जीवनदायिनी नदी से लिया जाता है जो कहाना नदी में शामिल होने से पहले उत्तर से दक्षिण की ओर बहती है। उपरोक्त निम्नलिखित में से किस टाइगर रिजर्व का सबसे अच्छा वर्णन है? कहाना, पेंच, पन्ना, सतपुड़ा टाइगर रिजर्व। ये वर्णन अगर हम बात करें तो ये पेंच टाइगर रिजर्व का वर्णन है मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट, भारत में रेशम वस्त्र उद्योगों से संबंधित असत्य कथन का चयन करिए। भारत रेशम उत्पादन में चीन के बाद दूसरे स्थान पर है। भारत में चार प्रकार के रेशम उत्पादित किया जाता है, मलबरी, टसर, एरी और मूंगा। भारत में प्रथम रेशम वस्त्र मिल स्थापना अठारह सौ बत्तीस में कर्नाटक के मैसूर में की गई। कर्नाटक देश का सबसे बड़ा रेशम उत्पादक राज्य है। तो यदि हम यहाँ पर देखें तो कौन सा कथन गलत है ये बताना है। तो मित्रों अगर हम बात करें भारत रेशम उत्पादन में चीन के बाद है, बिल्कुल सही है। चार प्रकार के रेशम, ये भी बात बिल्कुल सही है। भारत में प्रथम रेशम वस्तु मिल 1832 में कर्नाटक में नहीं, ये कहाँ पर थी? पश्चिम बंगाल में स्थापित की गई थी। कहाँ पर? पश्चिम बंगाल में। और उस पश्चिम बंगाल के किस जगह? हावड़ा में। कहाँ पर? हावड़ा में। ये कथन गलत है, यही हमारा सही उत्तर होगा। ट्वेंटी पे चलते हैं। लद्दाख में आर्द्र भूमि कहा जाता है, कहाँ पाई जाती है? लद्दाख के शुष्क ठंडे क्षेत्र में, राजस्थान के गर्म शुष्क क्षेत्र में, उष्णकटिबंधीय मानसूनी क्षेत्र में, पूर्वोत्तर भारत में, समुद्री किनारों पर। तो आर्द्र भूमि क्षेत्र की बात करें तो मित्रों ये सभी जगह पाई जाती है जहाँ पर <clears throat> जहाँ पर आर्द्र क्षेत्र हैं तो यही क्षेत्र हैं, यानी सभी डी ऑप्शन सही है। निम्नलिखित में से कौन उल्कापिंड का सर्वोत्कृष्ट वर्णन करता है? उल्कापिंड का सर्वोत्कृष्ट वर्णन किसी पदार्थ का एक भाग जो वायुमंडल में ही नष्ट हो जाता है और पृथ्वी पर नहीं गिरता। चमकदार गैसीय पूंछ वाला धूमकेतु किसी पदार्थ का एक भाग जो पूरी तरह से नष्ट बिना पृथ्वी पर गिर जाता है। सूर्य की परिक्रमा करने वाला एक छोटा चट्टानी पिंड। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो ये कौन सा ऑप्शन सही होगा? ऑप्शन सी हमारा सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं, दिन और रात की अवधि से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन से सही हैं? भूमध्य रेखा के निकट अंतर न्यूनतम होता है और उससे दूर जाते हुए भारत बढ़ता जाता है। भूमध्य रेखा पर अधिकतम अंतर होता है जिससे दूर जाते हुए प्रगामीयता घटता जाता है। उष्णकटिबंधों पर अंतर न्यूनतम होता है, भूमध्य रेखा और ध्रुवों में प्रगमीयता के बढ़ता है। उष्णकटिबंधीय पर अंतर अधिकतम होता है, भूमध्य रेखा और ध्रुवों पर घटता जाता है। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो मित्रों यहाँ पर कौन सा सही है? भूमध्य रेखा के निकट अंतर न्यूनतम होता है और उससे दूर जाने पर बढ़ता जाता है, ये बिल्कुल सही।
समुद्र के आंतरिक गहरे भागों में सुनामी महसूस न होने के कारणों पर सहमत सम्मिलित हैं। गहरे समुद्र में सुनामी की लहरों की लंबाई अधिक होती है। गहरे समुद्र में सुनामी लहरों की ऊंचाई कम होती है। गहरे समुद्र में सुनामी तरंगों की लंबाई कम होती है। गहरे समुद्रों में सुनामी तरंगों की ऊंचाई अधिक होती है। क्वेश्चन पढ़ें फिर से एक बार। समुद्र के आंतरिक गहरे भागों में सुनामी महसूस न होने के कारण क्या है? तो सुनहरे भागों में सुनामी महसूस होने का जो कारण है, अगर हम उसके बारे में जाएंगे तो गहरे समुद्र में सुनामी की लहरों की लंबाई अधिक होती है, एक तो ये कारण हो गया। दूसरा, गहरे समुद्र में सुनामी लहरों की ऊंचाई कम होती, दूसरा ये कारण हो गया, यानी एक और दो, यानी बी ऑप्शन हमारा सही होगा। नेक्स्ट हमारे सही हैं चौबीस नंबर। निम्नलिखित में से कौन सा तथ्य मृदा में निम्न नाइट्रोजन का बढ़ाता है? जंतुओं द्वारा यूरिया का उत्सर्जन, मनुष्यों द्वारा कोयले का जलाना, वनस्पति की मृत्यु। सही कूट का चयन करें। केवल एक, दो और तीन, एक और तीन, एक दो तीन। तो यहाँ पर यदि हम बात करेंगे तो ऑप्शन कौन सा सही होगा? जंतुओं द्वारा यूरिया का जलाना और वनस्पति की मृत्यु, इसी के कारण नाइट्रोजन को बढ़ाता है, यानी ऑप्शन सी हमारा सही होगा। कोयले में उपलब्ध कार्बन की मात्रा के आधार पर कोयले का सही क्रम बताइए। तो अगर उच्च क्वालिटी के कोयले के बारे में बात करें तो एंथ्रासाइट सबसे उच्च होता है, फिर विटामिन्स होता है, फिर लिग्नाइट और सबसे रद्दी पिट होता है, यानी सी ऑप्शन सही होगा। पृथ्वी की आंतरिक संरचना से संबंधित असत्य कथनों का चयन करें। पृथ्वी की सतह से ऊपरी परत को भूपर्पटी कहते हैं। भूपर्पटी की औसत मोटाई महासागरों के नीचे व महाद्वीपों के नीचे उसकी मोटाई 50 किलोमीटर तक होती है। भूपर्पटी में जो शैलें पाई जाती हैं उनमें सिलिका, एल्युमिनियम की मात्रा अधिक होती है। हिमालय पर्वत श्रेणियों में नीचे भूपर्पटी की मोटाई लगभग 70 किलोमीटर तक है। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो यहाँ पे मित्रों ऑप्शन सही होगा आपका बी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट, भूकंप के विश्व वितरण के संबंधित असत्य कथन बताना है। भूकंप का विश्व वितरण देखते हैं जरा। परिप्रशांत पेटी यानी सरकम पैसिफिक बेल्ट में सर्वाधिक भूकंप आते हैं, ये बात बिल्कुल सही है। इस पेटी में अग्निवलय के नाम से जाना जाता है, ये भी बात सही है। इस क्षेत्र में अधिकतम भूकंप आते हैं, ये भी बात सही है। यह मध्य पेटी भूकंप आने की संभावना सत्तर प्रतिशत, ये बात गलत है। ऑप्शन डी हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 28। सर्वप्रथम भूगोल शब्द का प्रयोग किसने किया? Eratosthenes, Carl Peter, Richard Hodgson, A B Humboldt ने। तो सर्वप्रथम इसका प्रयोग किया था इरेटोस्थनीज ने। नेक्स्ट, तारों से संबंधित असत्य कथन का चयन करें। मूल रूप से तारे हीलियम और हाइड्रोजन गैसों से निर्मित होते हैं। तारों के पास अपनी ऊष्मा का तथा प्रकाश होता है। सौर मंडल के उपरांत पृथ्वी के निकट का तारा प्रॉक्सिमा सेंचुरी है। सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में लगभग 50 सेकंड का समय लगता है। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो कौन सा ऑप्शन सही होगा?
गलत होगा। तो मूल रूप से तारे हीलियम और हाइड्रोजन बिल्कुल बात सही है, सबसे ज़्यादा हीलियम फिर हाइड्रोजन। तारों के पास अपनी ऊष्मा प्रकाश बिल्कुल बात सही है। सौरमंडल के उपरांत पृथ्वी के सबसे निकट तारा प्रॉक्सिमा सेंचुरी है, ये भी सही है। सूर्य के पृथ्वी तक पहुंचने में लगभग 50 सेकंड का नहीं 8 मिनट का टाइम लगता है। ठीक है, अगर हम यहाँ पर बात करें सूर्य का पृथ्वी तक प्रकाश 50 सेकंडों में नहीं, अगर हम इसमें सही से जाएं तो 500 सेकंड का समय लगता है। ये गलत है, यही हमारा आंसर होगा। नीचे दिए गए ग्रहों को सूर्य की घटती दूरी के क्रम में स्थापित करना है। नीचे गिरे हुए ग्रहों को अगर हम घटाएंगे तो सबसे दूरी जाएगी शुक्र की, फिर आपका पृथ्वी की, फिर मंगल की और फिर बृहस्पति। 4 1 3 2 यानी ऑप्शन सी सही होगा। क्यूपर बेल्ट से संबंधित असत्य कथन का चुनाव करिए। क्यूपर बेल्ट से संबंधित असत्य बेल्ट, इस बेल्ट की खोज उन्नीस सौ बानवे में हुई, बात सही है। संभवतः धूमकेतु के आगमन इन्हीं बेल्टों से हुआ होगा, बिल्कुल बात सही है, ये भी। क्यूपर बेल्ट मुख्यतः अमोनिया, मीथेन, बर्फ का पाया जाता है, ये भी बात बिल्कुल सही है। यह बेल्ट मंगल और बृहस्पति कक्षा के बीच में होती है। यदि हम कूपर बेल्ट के बारे में बात करें तो ये मंगल और बृहस्पति के बीच में इसका कोई संबंध नहीं है, यानी डी ऑप्शन होगा। ठीक है, नेक्स्ट, निम्नलिखित पद्धतियों में से कौन सी कृषि और जल संरक्षण की सहायता कर सकती है? भूमि की कम या शून्य जुताई, खेत में सिंचाई के पूर्व जिप्सम का प्रयोग, फसल के अवशेष में खेत में ही रहने देना। तो पद्धतियों कृषि में जल संरक्षण की बात अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे आपका पहला और तीसरा सही होगा, यानी ऑप्शन सी हमारा सही है, ये बात गलत होगी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? पनामा नहर अरब सागर और प्रशांत महासागर को जोड़ती है, सुएज नहर लाल और अरब, कील बाल्टिक और उत्तरी। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो कौन सा सही नहीं है? तो मित्रों पनामा और सुएज नहर ये सही नहीं है, जबकि ये तीस सही है, बी ऑप्शन सही होगा। ठीक है, अगर हम इसके सही के बारे में बात करें तो सुएज नहर अत्यधिक महत्वपूर्ण नहर है जो क्या करती है, लाल सागर को भूमध्य सागर से जोड़ती है। किससे? भूमध्य सागर से। ठीक है, अगर यहीं पर हम पनामा नहर की बात करें तो ये प्रशांत महासागर और अटलांटिक महासागर को जोड़ता है। किसको? अटलांटिक। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, खनन क्षेत्रों में अत्यधिक खनन कार्य से भूमिगत खानों की छत ढह जाती है, इन्हें कौन सा भूकंप कहते हैं? विवर्तनिक, नियांत विस्फोट या बांध जनित भूकंप। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो ये कौन सा भूकंप होगा? ये नियांत भूकंप होगा, बी ऑप्शन सही होगा। संयुक्त राज्य अमेरिका के दक्षिण कैलिफोर्निया में स्थित मृतक घाटी डेली वैली, डेथ वैली निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है? डेथ वैली की अगर हम बारे में बात करें तो ये उदाहरण है आपकी रिफ्ट घाटी का। नेक्स्ट, धरातल से तप्त लावा, राख आदि किस जिस दरार से आता है उसे कहते हैं? तो ये लावा जिस दरार से आता है उसे ज्वालामुखी छिद्र कहते हैं। अवसादी चट्टानों से संबंधित कथन पर विचार करें। अवसादी चट्टानों को 80% भाग शैल भाग बलुआ, 8% भाग चूने का पत्थर है। इनके अनेक रंग होते, इसे परतदार शैल भी कहा जाता है। अधिकतम जीवाश्म व खनिज तेल इसी प्रकार की चट्टानों में पाए जाते हैं। अब बताना है इनमें से कौन सा कूट सही है। तो मित्रों इनमें से सारे कूट क्या है हमारे सही हैं, यानी ऑप्शन डी हमारा सही होगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित कारकों पर विचार किए। वायुमंडलीय दाब, हिमद्रवित जल, वर्षा जल की आपूर्ति, उपरोक्त में से कौन कारक महासागरीय लवणता को प्रभावित करता है? देखते हैं। वायुमंडलीय दाब, हिमद्रवित, वर्षा का जल, ये तीनों करते हैं किसको प्रभावित, यानी ऑप्शन डी हमारा सही है। नेक्स्ट, प्लेट विवर्तनिक अवधारणा निम्नलिखित में वैज्ञानिकों की थी। प्लेट विवर्तनिक अवधारणा के बारे में बात करें तो इसका संबंध किससे नहीं था? वैगनर से नहीं था, यानी डी ऑप्शन सही हो। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी, सुमेलित करें। Alpine Italy, Sierra Madre del Sur Mexico, Atlas उत्तर पश्चिम अफ्रीका, तिएनसान दक्षिण मध्य एशिया। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो कौन सा सही सुमेलित होगा? तो एपाइन आपका इटली में है, सियरा मैक्सिको में, एटलस उत्तरी पश्चिम अमेरिका, तिएनसान दक्षिण मध्य, यानी one two three four, one two three four, यानी सी ऑप्शन हमारा सही होगा। नेक्स्ट फोर्टी वन, तिब्बत के पठार से संबंधित असत्य कथन का चयन करें। तिब्बत के पठार से संबंधित असत्य कथन, यह विश्व का सबसे ऊंचा पठार है, अनेक झीलें अवस्थित हैं, सिंधु सतलज ब्रह्मपुत्र मेकांग यांगची सियांग अनेक नदियों का उद्गम है, इसकी औसत ऊंचाई एक हज़ार से पाँच के बीच ही है। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो इसकी ऊंचाई जो है वो पाँच हज़ार मीटर है। कितनी है मित्रों? पाँच हज़ार। यह ऑप्शन डी हमारा सही होगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सुमेलित नहीं है? अगर हम जोड़ा सुमेलित के बारे में बात करें तो कैस्पियन सागर रूस और ईरान के पास है, एशियन यूएसए में है, अराल सागर फ्रांस रूस में है, ग्रेट स्लैब झील फ्रांस में नहीं, ये कहाँ पर है? कनाडा में। कौन सा सुमेलित नहीं है? डी सही सुमेलित नहीं है।
नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 43, द्वीपों से संबंधित कथन पर विचार करें। संसार का सबसे बड़े द्वीप ग्रीनलैंड जो अंटार्कटिक महासागर में स्थित है, प्रशांत महासागर का सबसे बड़ा द्वीप न्यूगिनी है। हिंद महासागर सबसे बड़ा द्वीप मेडागास्कर है। स्कूट का सही चयन करिए। अगर हम यहाँ पे बात करें तो इस कूट का सही चयन सभी सही होंगे, यानी डी ऑप्शन हमारा सही होगा। नेक्स्ट, वायुमंडल में उपस्थित गैसों की मात्रा के अनुसार उनका आरोही क्रम इस प्रकार है। Oxygen, argon, carbon dioxide, neon, neon, oxygen, argon, carbon dioxide, carbon dioxide, neon, oxygen, argon. तो वायुमंडल में अगर हम उपस्थित गैसों के बारे में बात करते हैं तो वायुमंडल में ऑक्सीजन, आर्गन और नियॉन यानी डी ऑप्शन सही है। पछुआ पवनों में एक प्रकार की गरस्ता चालीसा होता है, तो ये कौन सा होता है गरस्ता चालीसा? यदि हम गरस्ता चालीसा के बारे में बात करें तो मित्रों आपका गरस्ता चालीसा 40 डिग्री दक्षिणी अक्षांश है, यानी बी ऑप्शन सही होगा हमारा। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 46, निम्नलिखित जोड़ों पर विचार करिए। विचार किया और देखते हैं। जायरे नदी विषुवत रेखा को दो बार काटती है, सही है। लिम्पोपो नदी मकर रेखा को दो बार काटती है, ये भी सही है। अमोर नदी चीन और मंगोलिया के मध्य सीमा बनाती है। मेकांग दक्षिण पूर्व एशिया की सबसे लंबी नदी है। ठीक है, तो यहाँ पर यदि हम बात करें कौन सा सही नहीं है, तो यहाँ पर मित्रों यह अमूर नदी जो है वो चीन और रूस के बीच सीमा बनाती है, यानी ऑप्शन तीन हमारा गलत है, बाकी सही है, यानी डी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 47 पर। पक्षाभ मेघ से संबंधित असत्य कथन का चयन करें। आकाश में रुई के समान दिखाई, मेघ की रचना हिमकणों से होती है, कोमल तथा रेशम भांति होते हैं, चक्र आगमन सूचक होता है। तो यदि हम यहाँ पे बात करें यह आकाश रुई के समान दिखाई देता है, ऑप्शन ए हमारा सही है। महासागरों में पाए जाने वाले लवण को उनकी मात्रा के अनुसार घटते क्रम में सही क्रम बताइए। तो सही क्रम के बारे में अगर हम बात करें तो N A C L, M G C L, M G S O four, C A S O four, C option सही होगा। सुमेलित करना है, करें। लद्दाख, वेनेजुएला, मिल्पा, मलेशिया, कॉन्गो, मैक्सिको, रोका, ब्राज़ील। तो यहाँ पर यदि हम बात करें कौन सा सुमेलित कृषि के तरीके हैं स्थानांतरित के, तो लद्दाख जो है वो स्थानांतरित कृषि मलेशिया में होती है, मिल्पा मैक्सिको में होती है, कोनकू वेनेजुएला में और रोका ब्राज़ील में, यानी दो तीन एक चार, दो तीन एक चार डी ऑप्शन हमारा सही होगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। दक्षिण अमेरिका में पराग्वे दक्षिण अमेरिका में पराग्वे बोलीविया देश स्थल अवरुद्ध हैं। सबसे ऊंची नौगम्य झील टीटीकाका है जिसका विस्तार बोलीविया से पराग्वे तक है। ग्लासगोस आइलैंड यूएसए के नियंत्रण है। असत्यकूट बताइए। तो यहाँ पे असत्यकूट के बारे में बात करेंगे तो हमारा असत्यकूट कौन कौन सा होगा? तो असत्यकूट है हमारा दो और असत्यकूट है तीन, यानी ऑप्शन बी। ठीक है, नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सुमेलित नहीं है? मिलान रेशमी वस्त्र, दुलुथ लड़ाकू विमान का निर्माण, वेलिंगटन डेयरी उद्योग, ओटावा हीरा पॉलिश। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो ओटावा जो है वो सही सुमेलित नहीं है। कौन सा जोड़ा सही सुमेलित नहीं है? तो मित्रों ओटावा जो है वो सही सुमेलित नहीं है। ओटावा में आपका पॉलिश नहीं होती है, यानी डी गलत है, यही हमारा आंसर होगा। भारत में पर्वतों की अवस्थिति पर विचार करते हुए निम्नलिखित में से कौन सा दक्षिण के उत्तर की ओर सही क्रम है? तो ये सही क्रम अगर हम जाएं तो डोडा बोटा, विंध्याचल, धौलागिरी और कैलाश होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 53 पर। क्या है? पनामा नहर से संबंधित असत्य कथन का चयन करें। करें भैया। यह नहर पूर्व में अटलांटिक महासागर, पश्चिम में प्रशांत महासागर से जोड़ती है। यह नहर 1906 में प्रारंभ हुई थी। यह नहर जोधपुर चौदह में खुली, सैन फ्रांसिस्को और न्यूयॉर्क के मध्य 3000 किलोमीटर दूरी पर हो गई। तो यदि हम इस क्वेश्चन पर जाएं तो इसका आंसर होगा इस नहर का न्यूयॉर्क के मध्य 3000 किलोमीटर की दूरी कम हो गई। ये बात बिल्कुल गलत है और यही हमारा आंसर होगा, क्योंकि इसके निर्माण के बाद हुआ क्या था? इसके निर्माण के बाद सैन फ्रांसिस्को और न्यूयॉर्क की दूरी 3000 किलोमीटर नहीं 13000 किलोमीटर कम हुई थी। ठीक है, तो यही हमारा गलत आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 54। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर हमारा है 54। क्या है? नंदा देवी पर्वत, सॉरी नंदा देवी स्थित है, कहाँ पर है? ऑप्शन देखें जरा, पंजाब, कुमायूं, नेपाल और असम हिमालय। तो ये है आपकी कुमायूं हिमालय में। अरुणाचल हिमालय पर कौन सी नदी प्रवाहित होती है? कामेंग, सुबनसिरी, दिहांग और दिबांग। तो अरुणाचल हिमालय की बात करें तो मित्रों ये सारी नदियां अरुणाचल हिमालय में ही प्रवाहित होती हैं, यानी डी ऑप्शन सही होगा। निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सुमेलित नहीं है? पर्वत शिखर, मकालू, धौलागिरी, नांगा पर्वत, नमचा बरवा। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो कौन सा पर्वत है वो? तो मित्रों ये पर्वत है आपका जो सुमेलित नहीं है वो नमचा बरवा पर्वत पाकिस्तान में नहीं है। नमचा बरवा पर्वत आपका भारत में स्थित है। कहाँ पर है?
भारत में। तो ऑप्शन डी हमारा गलत है, यही सही होगा। नेक्स्ट, सिंधु नदी से संबंधित असत्य कथन का चयन करें। इसका उद्गम तिब्बत में कैलाश पर्वत श्रेणी के चूर्ण हिमनद से हुआ। तिब्बत इस नदी का सागर माथा कहते हैं। नदी पाकिस्तान के मिठनकोट के निकट पंचनद, झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास, सतलज से मिल जाती है। इसकी सहायक नदियाँ सियोक, गिलगित, जास्कर आदि आती हैं। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो तिब्बत इस नदी को सागर माथा कहा जाता है, ये बात गलत है। ठीक है, क्या तिब्बत में इस नदी को सागर माथा नहीं कहते हैं, बल्कि माउंट एवरेस्ट को सागर माथा कहा जाता है। क्या कहा जाता है सागर माथा? माउंट एवरेस्ट को कहा जाता है, ये ध्यान रखना। ठीक है मित्रों। नेक्स्ट, जलवायु के तिब्बत सॉरी भारत की जलवायु प्रभावित करने वाले कारणों पर ध्यान दें, ध्यान दो भाई। और ये सारे कारण जो अक्षांश, समुद्र से दूरी, हिमालय और समुद्र तल से ऊंचाई, ये सारे जलवायु परिवर्तन कारण हैं। डी ऑप्शन सही होगा। कुंचिकल जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? इंद्रावती नदी पर, बराह नदी पर, चंबल या घट प्रवाह। तो कुंचिकल के बारे में यदि हम बात करें तो ये है आपकी वाराही नदी पर। ठीक है मित्रों। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, प्रायद्वीपीय पठार से संबंध निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? सामान्यतः प्रायद्वीपीय पठार की ऊंचाई पश्चिम से पूर्व की ओर घटती है। काली मिट्टी मुख्य रूप से प्रायद्वीपीय पठार के पश्चिम और उत्तर पश्चिम में पाई जाती है। केवल एक और दो, एक और दो, ना एक ना दो। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो ये दोनों कथन क्या है हमारे सही हैं, सी ऑप्शन सही होगा। निम्नलिखित जोड़ों पर विचार करें। नी, नीरू मीरू जल और आप कार्यक्रम आंध्र आरवारी पनी संसद अलवर राजस्थान। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? सी ऑप्शन हमारा सही होगा। नेक्स्ट, एशिया महाद्वीप से संबंधित जोड़ों को बताइए। एशिया महाद्वीप उत्तरी बिंदु, दक्षिणी बिंदु, पूर्वी बिंदु और पश्चिमी बिंदु। तो यहाँ पे आपको बताना है एशिया महाद्वीप के कौन से बिंदु इसमें सही सुमेलित नहीं है। ठीक है, तो उत्तरी बिंदु जो है वो चिल्क्विस्किन अंतरिप क्या है, <clears throat> इसको मैचिंग करना है हमें। तो यदि हम इसको मैचिंग करते हैं तो हमारा मैचिंग एशिया, चिल्कुस अंतरिप, तुजुंगपाई, दस्तु अंतरिप और ये यानी वन टू थ्री फोर, यानी ऑप्शन ए हमारा सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री, मेकांग मैदान थाईलैंड में नाम सिंकियांग और सिंध मैदान। तो ये ज़रा बताने हैं कौन सा कहाँ पर है और मैचिंग करना है। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो मेकांग मैदान आपका म्यांमार में है। मिनाम मैदान के बारे में बात करें तो ये आपका थाईलैंड में है। सिक्यांग मैदान के बारे में बात करें दक्षिणी तीन सिंधु का ये, यानी तीन एक।
चार और तीन दो, सॉरी तीन एक दो, तीन एक चार दो, यानी ए ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पूर्वी तटीय मैदान पश्चिमी तटीय मैदानों की तुलना में अधिक चौड़ा और ऊंचा है। पूर्व तटीय मैदान बहने वाली नदियां डेल्टा बनाती हैं। पूर्व तटीय मैदान पत्तनों बंदरगाहों का विकास करना कठिन है। सही कथन का चयन करें। तो यहाँ पर सही कथन का चयन के बारे में अगर बात करें तो मित्रों यहाँ पर ये सारे कथन आपके क्या हैं, सही हैं। डी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित पर्वतों में कौन सा अफ्रीका महाद्वीप में स्थित नहीं है? अफ्रीका महाद्वीप में यदि हम बात करें तो कैमरून पर्वत है, माउंट एल्गन है, मुंचिंग पर्वत है, स्टालिन पर्वत अफ्रीका में नहीं है, यानी सी ऑप्शन हमारा गलत होगा। अगर स्टालिन पर्वत के बारे में बात करें, यह आपका यूरोप में यानी रूस में स्थित है। नेक्स्ट, अफ्रीका महाद्वीप में देश जायरे संबंधित असत्य कथन का चयन करें। तो जायरे संबंधित असत्य कथन है हमारा, जायरे नदी विषुवत रेखा को दो बार काटती है, सही है। वन्य प्राणियों में अधिकता विविधता कारण जायरे विशाल चिड़ियाघर कहा जाता है, सही है। लुम्बुसाली शैल हीरे की राजधानी के रूप में जाना जाता है। तो यहाँ पर अगर हम हीरे की राजधानी के बारे में बात करें, कौन सा शहर हीरे की राजधानी के रूप में जाना जाता है? तो लुम्बसाई शहर तांबे की राजधानी के रूप में जाना जाता है। किसके रूप में? तांबे की। तो यही हमारा गलत होगा, यही सही होगा। नेक्स्ट, दक्षिण अफ्रीका में स्थित पर्वतमाला ड्रेंक्सबर्ग नदियों के उद्गम है, वाल और ऑरेंज। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो ये दोनों नदियों का उद्गम है। बाल्टिक राज्य के अंतर्गत कौन सा देश नहीं आता है? बाल्टिक राज्य के अंतर्गत यदि हम बात करें तो आपका सर्बिया बाल्टिक राज्य के अंतर्गत नहीं आता है। यूक्रेन कितने देशों के साथ अपनी सीमा साझा करता है? तो यूक्रेन के बारे में बात करें तो वो सात देशों के साथ अपनी सीमा साझा करता है। रूस यूरोप के सबसे ऊंचा पर्वत शिखर एल्ब्रुस किस श्रेणी में है? तो यूरोप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर एल्ब्रुस काकेशस श्रेणी में है। निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर यदि हम बात करें निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही सुमेलित नहीं है, तो बाल्टिक सागर, भूमध्य सागर, काला सागर, तो ये हमारी सही सुमेलित नहीं है, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्या है हमारा? कयाल से संबंधित कथन पर विचार कीजिए। केरल में स्थित लेगून झीलों को कयाल के नाम से जाना जाता है। कयाल प्रमुख उदाहरण पुन्नमत, कयाल, बेम्बनाथ कयाल आदि हैं। मछली पकड़ने अंतर्देशीय नेविगेशन में किया जाता है। कयाल कोंकण में विशेष स्थित। तो यहाँ पर यदि हम बात करें कयाल के बारे में तो कयाल आपका एक दो तीन कथन सही होंगे, यानी सी ऑप्शन सही है हमारा। कनाडा से संबंधित असत्य कथन के बारे में बताइए। यह विश्व की सबसे लंबी तटरेखा वाला देश है। कनाडा लूसी झील एल्मराड झील के नाम से जाना जाता है। विश्व का सबसे बड़ा park Buffalo national park Canada में है। कनाडा का सबसे बड़ा लोह इस्पात हैमिल्टन अवस्थित है। तो यहाँ पर यदि हम बात करें कौन सा सही सुमेलित नहीं है, तो सबसे बड़ा जो पार्क है तो वो कनाडा के नोवा स्कोटिया प्रांत में नहीं, कनाडा के अल्बर्टा प्रांत में है। ऑप्शन सी हमारा गलत था, यही सही। निम्नलिखित पर्वत श्रेणियों में कौन मैक्सिको में नहीं पाया जाता है? तो निम्नलिखित पर्वत श्रेणियों में एटलस मैक्सिको में नहीं पाया जाता है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। सूर्य के चारों ओर परिक्रमा के दौरान सूर्य जुलाई सूर्य से सबसे दूर होता है, पृथ्वी इस स्थिति में उपसौर कहा जाता है। तीन जनवरी को सबसे निकट अपसौर कहा जाता है। तो यहाँ पे यदि हम बात करें कौन सा ऑप्शन सही होगा, तो ये उल्टा दिया गया है। ठीक है, तीन जनवरी को आपका होता है उपसौर, क्या होता है उप, और ये अप, यानी डी होगा हमारा सही। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। छोटा नागपुर का पठार भारत में रूर प्रदेश कहते हैं, बात सही है, सी ऑप्शन। छोटा नागपुर एक दोनों सही है। असत्य कथन चयन करें। यह मौसम खराब हो जाता है, प्रकृति विशेषताएं चक्रवात से पूर्णतः विपरीत होती हैं, इनका ब्याज चक्रवातों की तुलना में अधिक पाया जाता है, यह वातावरण निर्माण नहीं करते हैं। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो इसमें कौन सा कथन असत्य है? ए ऑप्शन हमारा असत्य है, ए ऑप्शन सही होगा। प्रवालों के बनने तथा जीवित रहने के लिए कौन सी दशाएं आवश्यक हैं? तापमान, लवणीयता, ऑक्सीजन, प्लवक। तो प्रवालों के बनने के लिए सबसे अच्छी दशाएं ये सारी हैं। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा 59, शंकुकारी वन संबंधित का सत्य कथन चयन करिए। शंकुकारी वन से संबंधित असत्य कथन के बारे में बात करेंगे तो रूसी भाषा में इसका अर्थ शुष्क बर्फ होता है, यही कथन हमारा असत्य होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 80। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत में हिमालय पांच राज्यों में फैला है, पश्चिमी घाट केवल पांच राज्यों में फैले हैं, पुलकट झील दो राज्यों में फैली है। कौन से कथन सही हैं? तो यहाँ पे सही कथन के बारे में बात करेंगे तो पुलकट झील दो राज्यों में फैली है, ये कथन सही होगा, ऑप्शन बी हमारा। नेक्स्ट, निम्नलिखित मैदानों में कौन सा एक चूना पत्थर स्थलाकृति से संबंधित है? वाहदा मैदान, जलोढ़ मैदान, कारसट मैदान, पैनी मैदान। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो ये कौन सा मैदान होगा? ये आपका कारसट मैदान होगा, सी। कपास से संबंधित कथन पर विचार करें। कपास की उत्कृष्टता का आधार रेशे की लंबाई होती है। कपास के रेशे की लंबाई ढाई सेंटीमीटर कम होती है। विश्व का सर्वाधिक कपास निर्यातक देश चीन है। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो विश्व का सर्वाधिक कपास का निर्यात चीन में नहीं होता है। ऑप्शन एक और दो सही हैं, सी ऑप्शन हमारा सही होगा। सर्वाधिक अगर निर्यात की बात करें तो ये होता है किस में?
यूएसए में। सर्वाधिक जनघनत्व वाले देशों 2019 का सही गठन, सही क्रम, घटते क्रम में कौन सा है? तो यदि हम इसमें बात करें तो इसका सही घटता क्रम क्या होगा? तो इसका सही घटता क्रम मोनाको, मकाओ, सिंगापुर, हांगकांग होगा। अल नीना और ला नीना के मध्य अंतर बचारिए। अल नीनो के दौरान व्यापारिक पवन कमजोर, गर्म जल पूर्व की तो होता है, जबकि ला नीना शक्तिशाली प्रशांत प्रवाहिक पवन पश्चिम की ओर बहती है। अल नीनो भारतीय मानसून मजबूत और जबकि ला नीना भारतीय मानसून कमज़ोर होता है। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो मित्रों यहाँ पर केवल एक कथन सही है, दूसरा गलत है, यानी ऑप्शन ए हमारा सही हो। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 85। क्या कह रहा है 85? निम्नलिखित कथनों में से असत्य कथन का चयन करिए। भारत के कोयले में कुल संचित भंडार अट्ठानवे प्रतिशत गोंडवाना में है, ये बात सही है। क्या है ये बात मित्रों? सही है। कोयला गोंडवाना युगीन कोयला बिटुमिन प्रकार का, ये भी बात सही है। भारत में सर्वाधिक महत्वपूर्ण गोंडवाना क्षेत्र दामोदर घाटी में स्थित है, ये भी सही है। उत्तर पूर्व राज्यों में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, ये बात गलत है, यानी डी ऑप्शन हमारा सही होगा। नेक्स्ट, तमिलनाडु में नेवली कोयला क्षेत्र कोयले की किस किस्म के लिए जाना जाता है? तो नेवली कोयला क्षेत्र कोयले की लिग्नाइट के लिए जाना जाता है। दक्षिण पूर्वी एशिया में दक्षिण से उत्तर की ओर जाने वाले नीचे दिए गए नगरों का सही स्थिति क्रम क्या है? अगर हम इसमें बैंकॉक, हनोई, जकार्ता, सिंगापुर, नीचे दिए कूट का सही प्रयोग करना है तो यदि हम इसका सही प्रयोग करेंगे तो ये होगा तीन चार एक दो। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 88। भारत में शीर्ष चार शहरी जनसंख्या वाले राज्यों का प्रतिशत घटता क्रम क्या है? क्रम में बताना है। तो ये होगा गोवा, मिजोरम, तमिलनाडु और केरल। नेक्स्ट, अरावली श्रेणी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार किया। विश्व का सबसे प्राचीन बलित पर्वत अवशेषों में प्रतिनिधित्व करता है। व लूनी नदी उद्गम अरावली से होता है। सही चयन बताइए। तो यहाँ पर यदि हम सही चयन की बात करें तो ये दोनों हमारे सही हैं, सी ऑप्शन सही होगा। तिस्ता नदी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तिस्ता नदी उद्गम वही है जो ब्रह्मपुत्र का है, लेकिन वह सिक्किम से होकर होती है। ये उत्पत्ति सिक्किम में होती है। तिस्ता नदी की सहायक नदी तिस्ता नदी भारत बांग्लादेश सीमा बंगाल खाड़ी में जाती है। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो ऑप्शन कौन सा सही होगा? बी ऑप्शन सही होगा। ठीक है, झीलों से संबंधित कथनों पर विचार करें। झीलों नदी बहाव के सुचारू बनने से सहायक होती हैं। झीलें बाढ़ को रोकती हैं। झीलें अपने आसपास जलवायु को सामान्य बनाती हैं। झीलें परितंत्र को संतुलित रखती हैं। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो मित्रों ये सारी बातें क्या हैं? सही हैं, यानी ऑप्शन डी हमारा सही होगा। सूची एक और सूची दो को क्या करना है? मिलाना है और देखना है। मिलाइए। तापी स्रोत, नर्मदा का स्रोत, गोदावरी और कृष्णा का, ये सारी बतानी है। तो यदि हम तापी नदी के बारे में बताएं तो सतपुड़ा की सहायक नदी है। नर्मदा के बारे में बताएं तो स्रोत अमरकंटक है।
गोदावरी के बारे में बताएं तो ये आपका नासिक के निकट है। कृष्णा महाबलेश्वर है, यानी एक चार दो तीन, एक चार दो तीन, ऑप्शन बी हमारा सही होगा। निम्नलिखित में से किसी जैव विविधता के जनक कहा जाता है? पर्मियन, कैल्सीवन, और विल्सन, एटीजी, टांसले। तो जैव विविधता के जनक के बारे में बात करेंगे तो एडवर्ड ओ विल्सन है। नेक्स्ट, दिल्ली, दिल्ली में जोधपुर में अधिक वर्षा क्यों होती है? दिल्ली में जोधपुर से अधिक वर्षा क्यों होती है, जरा देखें भैया। उत्तर भारत में वर्षा की मात्रा पश्चिम की ओर बढ़ती घटती जाती है। उत्तर भारत में वर्षा की मात्रा पश्चिम की ओर बढ़ती है, वर्षा की मात्रा पूर्व में पश्चिम की ओर घटती जाती है। ये बात बिल्कुल सही है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 95। निम्नलिखित कथनों में असत्य कथन चुनिए। एक नदी एवं उसकी सहायक नदी द्वारा प्रवाहित क्षेत्र को अप्रवाह द्रोणी कहते हैं। क्या कहते हैं? अप्रवाह द्रोणी, ठीक है। जल विभाजक कहते हैं अपवाह द्रोणी दूसरे अलग करने वाली सीमा जल विभाजक। बड़ी नदियों को अपवाहित क्षेत्र में जल संभर कहते हैं। नदी द्रोणी का आकार बड़ा होता है जबकि जल संभर का आकार छोटा होता है। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो ये कौन सा होगा? सी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट, भूमध्य सागरीय कृषि से संबंधित तथ्य पर विचार करें। इस क्षेत्र में अंगूरों से उच्च गुणवत्ता वाली शराब का उत्पादन किया जाता है। भूमध्य सागरीय कृषि दक्षिण कैलिफोर्निया के नीचे चिली के मध्य भाग से ऑस्ट्रेलिया के में जाती है। सही कूट का चयन करें, केवल एक, केवल दो, एक और दो, ना एक ना दो। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो यहाँ पर आपका ऑप्शन दोनों सही होंगे, सी ऑप्शन सही होगा। दुनिया का पहला देश जिसे जल विद्युत के विकास किया, नॉर्वे, चीन, भारत, जर्मनी। तो दुनिया का पहला देश जिसने जल विद्युत का विकास किया वो है नॉर्वे। निम्नलिखित उद्योगों में कौन सा उद्योग सनराइज उद्योग, सनराइज इंडस्ट्री नहीं है? सूचना, स्वास्थ्य, आतिथ्य, जल विद्युत संबंधित। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो वो उद्योग है आपका जल विद्युत से संबंधित उद्योग। साइबर कृषि और कृषि पर होने वाले सकारात्मक प्रभावों से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। जल का उचित प्रयोग, ऊर्जा का सही उपयोग, कीटनाशकों के युक्तियुक्त प्रयोग, अधिक उत्पादन, सही कूट चयन कीजिए। अगर हम सही कूट के बारे में बात करें तो ये सारी बातें बिल्कुल सही हैं, यानी सी ऑप्शन हमारा सही होगा। निम्नलिखित में से कौन से तथ्य वायुदाब से प्रभावित करने वाले कारक हो सकते हैं? तो वायुदाब से प्रभावित करने वाले कारक ये सभी होंगे। तापमान, समुद्र की ऊंचाई, पृथ्वी का घूमना, ये सभी हैं। डी ऑप्शन सही होगा। भारत में गुजरात के अग्रणीय नमक उत्पादक क्षेत्र का नाम बताइए। तटरेखा की दीर्घ लंबाई भा गर्म और शुष्क स्थितियों की दीर्घ अवधि, खाड़ी क्षेत्रों की उपस्थिति। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो ये कौन सा होगा? गर्म और शुष्क, यानी ए ऑप्शन सही होगा। भारत में दक्षिण मध्य भागों में सामान्यतः तालाब सिंचाई प्रचलित है, इसका क्या कारण हो सकता है? अपर्याप्त अग्र गंभीर भूमजल, अप्रवेश पृष्ठ अवनमन, साथ चट्टानी पत्थर, तारंगित भूज भाग, उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो ये सभी बातें सही हैं, डी ऑप्शन सही है। चीन से संबंधित असत्य कथन बताएं। क्षेत्रफल की दृष्टि से चौथा, जनसंख्या दृष्टि विश्व में सबसे बड़ा देश। तकला मकान यहाँ ठंडा निर्जन मरुस्थल, चीन संघाई, चीन मैनचेस्टर। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो असत्य कथन क्षेत्रफल की दृष्टि चौथा और जनसंख्या की दृष्टि विश्व का सबसे बड़ा देश है, ये बात गलत है। क्षेत्रफल की दृष्टि से चीन चौथा नहीं, क्षेत्रफल की दृष्टि से चीन, क्षेत्रफल की दृष्टि से चीन चौथा ही है, ये बात सही है। और जनसंख्या की दृष्टि से अब सबसे बड़ा नहीं रहा, अब दूसरा नंबर का हो गया है। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 104। ब्रिस्बेन शहर स्थित है ऑस्ट्रेलिया के उत्तरी भाग में, ऑस्ट्रेलिया के दक्षिणी भाग में, ऑस्ट्रेलिया के पश्चिमी। तो ब्रिस्बेन के बारे में बात करें तो ये ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी भाग में स्थित है। यदि आप कोलकाता से तिरुवनंतपुरम सड़क मार्ग से यात्रा करते हैं तो कम से कम कितने राज्यों से गुजरेंगे? मूल और गंतव्य सहित बताने हैं। तो कोलकाता से आपको जाना कहाँ है? चेन्नई जाना है। तो यदि आप बात करें तो यहाँ पे आप पश्चिम बंगाल जाएंगे, ठीक है, उड़ीसा जाएंगे, ठीक है, इसके बाद आंध्र प्रदेश जाएंगे, ठीक है, इसके बाद कर्नाटक जाएंगे, ठीक है, उसके बाद केरल जाएंगे। तो कहाँ जाना है? तिरुवनंतपुरम। तो 1 2 3 4 5, क्या हो गया? 5 हो गए हैं। तो ऑप्शन में कहाँ है 5? सी पे है 5। भारत में किन स्थानों पर वर्षा 200 सेंटीमीटर से अधिक होती है? पश्चिमी घाट, पश्चिमी तट, मेघालय या मणिपुर। तो यहाँ पर यदि हम बात करें सर्वाधिक वर्षा पश्चिमी घाट में है, सही है, मेघालय में है, सही है, पश्चिमी तट पर है, ये सही है। आईसीआर ने यूएसडीए मृदा वर्गीकरण का अनुसार भारत की मिट्टियों का वर्गीकृत किया है। अगर हम यहाँ पर बात करें तो भारत की मिट्टियों का वर्गीकरण किया गया है 1 2 3 4, यानी ए सही होगा। नेक्स्ट, काली मिट्टी में किस रासायनिक तत्व की अधिकता होती है? मैग्नीशियम, फास्फोरस, नाइट्रोजन, जैव पदार्थ। तो काली मिट्टी में यदि हम बात करें तो ये अधिकता होती है मैग्नीशियम की। चाय से संबंधित कथन पर विचार करें। चाय एक रोपण फसल है, काली पत्तियां किण्वित होती हैं, चाय की पत्ती किण्वित होती है, चाय की पत्तियां कैफीन टैनिन की मात्रा होती है। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो ये कौन सा सही होगा? तो ये सभी कथन क्या हैं? सही हैं, डी ऑप्शन सही होगा।
निम्नलिखित में कौन बहुउद्देशीय परियोजना जम्मू कश्मीर में स्थित नहीं है? दुलहस्ती, तुलबुल, सलाल, डगमरा परियोजना। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो डगमरा परियोजना जम्मू कश्मीर में स्थित नहीं है। कहाँ पर स्थित है डगमरा परियोजना? ये बिहार में स्थित है। नेशनल न्यूज़ प्रिंट और पेपर मिल लिमिटेड कहाँ पर स्थित है? National news print paper mill आपका नेपानगर में स्थित। तुर्किए या तर्किस किन दो नगरों के बीच स्थित है? तो ये आपका काला सागर और भूमध्य सागर के मध्य स्थित है। ओजोन क्षरण के लिए जिम्मेदार गैस कौन है? होलो नाइट्रोस ट्राइक्लोरो एमिनिल। तो यदि हम ओजोन परत के बारे में बात करें तो हेलोन, नाइट्रस ऑक्साइड ये सभी हैं। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट चलते हैं मिस्टर 114 ओजोन छिद्र संबंधित कथन पर विचार करें। ओजोन परत को मापने के लिए डफसन, ठीक है, 70 के दशक में ओजोन परत की लगातार गिरावट दर्ज की गई। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो ये ऑप्शन पहला दूसरा दोनों सही है। नेक्स्ट, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। भूकंप तीव्रता रिक्टर पैमाने पर ही मापी जाती। तुर्की दो अनातोलियन टेक्टोनिक प्लेटों पर स्थित है। इसकी सीमा पर दो मुख्य भ्रंश हैं, अनातोलिया भ्रंश, अनातोलिया भ्रंश है। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो ये कौन सा ऑप्शन होगा? तो यहाँ पर बी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट, भूगोल में नियतिवाद डिटर्मिनिज्म विचारधारा के समर्थक कौन थे? तो कौन थे इसके बारे में यदि हम बात करें तो रेटिजेल और हेंटिंगटन हैं, बी ऑप्शन सही है। आकार के अनुसार ग्रहों का अवरोही क्रम बताइए। अरुण, वरुण, पृथ्वी, शुक्र, अरुण, वरुण, पृथ्वी, शुक्र। आकार के बारे में बताएंगे तो अरुण, वरुण, पृथ्वी, शुक्र सही। क्षैतिज संचलन से चट्टानों पर पड़ने वाले लहरनुमा मोड़ वलन कहते हैं। इस जब वलन दो भुजाओं लंबाई समान होती है तो इस प्रकार के वलन को क्या कहा जाता है? तो मित्रों इस प्रकार के वलन को कहा जाता है सममित वलन। उत्तरी मैदान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। उत्तरी मैदान मूलतः एक भू अवनति का अर्थ है। मैदान लेटराइट मृदा से बना है। सही कूट का चयन करिए। तो यदि हम सही कूट के चयन के बारे में बात करें तो पहला ऑप्शन हमारा सही होगा। मरुस्थलीय भूमि में पाई जाने वाली निम्नलिखित भू आकृतियों में से कौन सी एक अन्य तीन से भिन्न है? यारदंग, ज्यूगेन, छत्रकशिला, बालुका स्तूप। तो ये जो हैं अलग, इसके बारे में बात करें तो वो कौन सी है आपकी? बालुका स्तूप है। कोई मैदान जब पर्याप्त जल उपलब्ध होने पर उथले जल क्षेत्र में परिवर्तित हो जाता है तो उसे एक उथली झील का निर्माण हो जाता है जिसे कहते हैं, इसे मित्रों कहा जाता है प्लाया। कैरियोलिस बल के संबंध में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। यह बल मान ध्रुवों सर्वाधिक विषुवत रेखा पर शून्य प्रभाव करण पर मूल। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो ये दोनों बातें सही होंगी। नेक्स्ट, निम्नलिखित लोहा इस्पात कारखानों में कौन कच्चे माल के क्षेत्र में समीप नहीं है? जमशेद, राउरकेला, सलेम। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो ये दुर्गापुर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर वन टू फोर, गोंडवाना चट्टानें किस समूह की चट्टानों में शामिल हैं? तो यदि हम यहाँ पे बात करें गोंडवाना चट्टानें द्रविड़, पुराण, आर्यन या आर्कियन, तो गोंडवाना चट्टानें जो हैं मित्रों वो हैं आर्यन समूह की चट्टानें। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर वन टू फाइव, निम्नलिखित में से कौन सा कथन नाथुला दर्रे के बारे में सही है? सिक्किम में तिब्बत से जोड़ता है, प्राचीन रेशम मार्ग है, 2008 में फिर से खोला गया। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो इसे दोबारा खोला गया था 2006 में। कब? 6 में। ये कथन गलत, बाकी ये दोनों सही, बी ऑप्शन सही। निम्नलिखित कौन सी नदी दक्षिण पश्चिम उत्तर पूर्व में प्रवाहित होती है? तो यदि हम बात करें नदियों की तो ये सारी नदी दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर प्रभावित होती हैं। नेक्स्ट, केरल में प्रवाहित नेहरू ट्रॉफी प्रतिवर्ष नेहरू ट्रॉफी बामल बलाम कल्ली नौका दौड़ का आयोजन कयाल पर किया जाता है। तो यदि इसके आयोजन के बारे में बात करें तो ये पुण्यमार्ग कयाल पर किया जाता है। कोसी नदी, कोसी नदी का अपवाह प्रतिरूप है आयताकार, समानांतर, वृक्षाकार, तो ये है आयताकार। निम्नलिखित में से किस राज्य में नदियों का विस्तार नहीं है? झारखंड, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा। तो निम्नलिखित में से झारखंड का नहीं है। पश्चिम की ओर बहने वाली छोटी नदियों में शामिल भद्रा, वैतरणी, शरावती। तो ये हमारी कौन सी हैं? भद्रा, वैतरणी, शरावती, यानी डी ऑप्शन। मानसून की आधुनिक संकल्पना का क्या शामिल है? मानसून की आधुनिक संकल्पना में ये सारी चीज़ें शामिल हैं, यानी डी ऑप्शन सही होगा। मानसून के निवर्तन, रिट्रेट ऑफ मानसून के समय प्रत्यय प्रायद्वीपीय पूर्वी भागों में किस माह अधिक वर्षा होती है? तो ये सर्वाधिक वर्षा के बारे में बात करें तो ये अक्टूबर नवंबर में होती है। वर्षा वाहक बादल काले दिखते हैं क्योंकि इनके द्वारा सभी रोशनी प्रकीर्ण होती है। बड़ी संख्या में जल बिंदु सारी धूप खींच लेते हैं, वे धूप दोबारा वातावरण में आते हैं। तो यहाँ पर यदि बात करें वे धूप दोबारा वातावरण। भूमिगत जल की प्राप्ति संभाव्यता किन चट्टानों में सर्वाधिक होती है? तो यदि हम बात करें तो वो होती है आपकी किसमें? चूना पत्थर चट्टानों में, यानी डी ऑप्शन। जेट धारा प्रवाह कितने डिग्री अक्षांशों के मध्य प्रवाहित होती है? जेट धारा प्रवाह आपकी 27 से 30 डिग्री अक्षांशों के मध्य। निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। भाखड़ा गंगा नदी पे सबसे अधिक बांध है। भारत में गंगा नदी में सबसे अधिक बांध है। भाखड़ा नांगल पंजाब उत्तराखंड स्थित है। बिहार फाल्गु नदी पर डगमरा उद्देशीय जल विद्युत परियोजना प्रवाहित है। कौन सा गलत है इसमें बताना है। तो भाखड़ा पंजाब और उत्तराखंड में नहीं है इसमें, यानी दूसरा गलत है। ठीक है, कौन सा गलत है? दूसरा गलत है। तो ऑप्शन, और बिहार फाल्गु नदी पे नहीं है, यानी दो और तीन हमारे क्या हैं, गलत होंगे। नेक्स्ट है हमारा, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। शीतोष्ण घास के मैदान भूमध्य रेखा के पास कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच स्थित है। हाथी, जेबरा, जिराफ, हिरण, तेंदुआ आम होते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो कौन सा कथन सही है? दूसरा कथन हमारा सही है, पहला गलत है, यानी ए ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कथनों पर विचार कीजिए। विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी पर्वत किलिमंजारो पर्वत में सर्वाधिक मात्रा में निकलने वाली गैस हाइड्रोजन सल्फाइड है। इनमें से कौन से सही है? यदि हम इसमें बात करें तो इनमें से आपके दोनों क्या हैं, गलत हैं। ऑप्शन डी हमारा सही। निम्नलिखित परसों परासों में विचार कीजिए, शिवालिक, लद्दाख, जास्कर, काराकोरम। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो ये कौन सा होगा? शिवालिक, जास्कर, लद्दाख और काराकोरम, ये सही क्रम है। नेक्स्ट, जियो क्रायोलॉजी शब्द का अर्थ है। जियो क्रायोलॉजी शब्द का अर्थ विशेष रूप से उत्तरी पूर्व यूरोप में हिमनद, ग्लेशियर, रेत और बजरी हिलैंड है। ठीक है, जमे हुए ठंडे पिघलने और लेकिन हिमनद नहीं है। अध्ययन क्रिस्टल के साथ पंक्तिबद्ध चट्टान का एक खोखला नेड्यूल है जो अपक्षय चट्टान के शरीर को अलग करता रहता है। क्रिस्टल के भरे खोखले गोल खोल दिखाई देता है जो सर्वेक्षणों में गणितीय साधनों को रिमोट सेंसिंग के माध्यम से होता है, यानी ऑप्शन बी हमारा सही होगा। नेक्स्ट, भारत में निम्नलिखित परमाणु ऊर्जा संयंत्रों पर विचार कीजिए। तारापुर, कुडनकुलम, केगा। अब इनका नीचे दिए कूट को सही क्रम संयंत्रों को उत्तर से दक्षिण वाले क्रम बताना है, उत्तर से दक्षिण। तो यदि हम उत्तर से दक्षिण वाले में जाएंगे तो तारापुर महाराष्ट्र, फिर इसके बाद केगा महाराष्ट्र, फिर इसके बाद कलपक्कम कर्नाटक और कुडनकुलम तमिलनाडु, यानी आपका क्रम सी सही होगा। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 142। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। संगमरमर एक प्रक्रिया मेटामॉर्फिक चट्टानें कायांतरण द्वारा अवसादी चट्टानों से बनती हैं। कोयला क्षेत्र मध्य प्रदेश हसदेव बेदी सन में स्थित है। झारखंड पूर्वी सिंहभूमि जिले जादू यूरेनियम उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। तो इनमें से कौन सा कथन सही है? तो यहाँ पर बात करें इनमें से एक और तीन सही है, दूसरा गलत है, सी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 143 पर। सूची को मिलाना है एक और दो को। राष्ट्रीय जलमार्ग हैं और दूसरी तरफ हमारे N W one, W two, W three, W four. राष्ट्रीय जलमार्ग बताना है भाई कौन सा जलमार्ग कौन सा है। तो यहाँ पर यदि हम देखें राष्ट्रीय जलमार्ग हल्दिया, ठीक है, राष्ट्रीय जलमार्ग टू धुबरी से दिया, राष्ट्रीय जलमार्ग तीन कोलम कोट्टम और चार काकीनाडा।
यही सही होगा। जनगणना के अनुसार निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। बिहार की जनसंख्या पश्चिम बंगाल से अधिक है। बिहार लिंग अनुपात राष्ट्रीय औसत से ऊपर है। क्षेत्रीय दृष्टि झारखंड बिहार से बड़ा है। एक और दो, दो और तीन, सभी दो और तीन, ऑप्शन बी हमारा सही हो, गलत होगा। रेडियो संचार के लिए किस परत का उपयोग किया जाता है? रेडियो संचार के लिए आयन मंडल का उपयोग किया जाता है। किसका किया जाता है? आयन मंडल का। नेक्स्ट चलते हैं, जैव मंडल आरक्षित शेषाचलम पहाड़ी किस राज्य में है? शेषाचलम पहाड़ी के बारे में बात करें तो ये आपकी आंध्र प्रदेश में है। The population बम के लेखक कौन है? The population बम के लेखक के बारे में बात करें तो एहरलिच हैं। सुमेलित करें आठ डिग्री चैनल, नौ डिग्री चैनल, छः डिग्री चैनल, दस डिग्री चैनल। यदि हम आठ डिग्री चैनल के बारे में बात करें तो आठ यानी आठ डिग्री चैनल के बारे में बात करें तो मालदीव और मिनिकॉय, ठीक है, एम एम। नौ डिग्री चैनल के बारे में बात करें तो मिनिकॉय लक्षद्वीप, तीन डिग्री छः डिग्री चैनल ग्रेट निकोबार और सुमात्रा, दस डिग्री अंडमान निकोबार। तो ये वन टू थ्री फोर यानी ऑप्शन ए हमारा सही होगा। जब जल संसाधन की क्रिया हिमांग से नीचे होती है तो जलवाष्प, जल संघनन की क्रिया हिमांग से नीचे होती है तो जलवाष्प जलकणों को बड़े हिमकणों में परिवर्तित कर देते हैं, ठीक है, कर दिया, तो इसे कहते हैं तुषार या पारा। किसी देश का मानक समय कितने डिग्री मानकों का गुणज होता है? डेढ़, साढ़े सात, पाँच और एक। तो ये होता है आपका साढ़े सात डिग्री का। कितने का? साढ़े सात। तो मित्रों इस तरह हमने बिहार पीसीएस आईएएस के परफेक्शन आईएएस संस्थान के मॉडल टेस्ट पेपर फाइव किया जो ज्योग्राफी पर बेस्ड था। तो यहाँ पर वर्ल्ड और Indian Geography दोनों हमने डिस्कस कर लिया, जिसमें ट्रोपोलॉजी भी थी, एनवायरनमेंट भी था, इकोलॉजी भी थी। इसके साथ ही नेक्स्ट हम पेपर संख्या सिक्स सॉल्व करेंगे। आप हमारे चैनल से जुड़े रहिए और पढ़ते रहिए, क्योंकि आपकी मेहनत ही आपको सफलता दिलाएगी। और आप भरोसा रखिए, मेहनत का फल हमेशा मीठा ही होता है, खट्टा नहीं होता है। एक आध बार आपको लगेगा कि असफल हुए हैं, परीक्षा का परिणाम मन अनुकूल नहीं आया है, लेकिन वो असफलता भी आपको मित्रों कुछ पैगाम देती है, सफल बनाने के क्रम में परिपक्वता देती है, और आप उसके महत्व को समझें और लगातार अपने जीवन लक्ष्य की ओर आगे बढ़ते रहें। इसी शुभकामना के साथ धन्यवाद। फिर मिलेंगे नए पेपर के साथ।